तो दोस्तों, आज ये हम लोग का फर्स्ट चैप्टर है Unit मेजरमेंट एंड एरर्स। हम लोगों ने पहले इंट्रोडक्शन ऑलरेडी देख रखा है और हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे इसमें हम लोग वो भी चीज़ देख रखे हैं। आज हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है unit measurement errors. And obviously इस लेक्चर में कंप्लीट चैप्टर नहीं होंगी क्योंकि हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। हम एक एक चीज़ को पढ़ेंगे और बहुत बेसिक से पढ़ेंगे। तो सो आप शुरू से अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ में आ जाएगी और जल्दी में ना रहे। इससे क्या होता है कि हम जल्दी जल्दी में कुछ चीज़ मिस कर देते हैं और फिर हम उस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। तो for better understanding you have to watch carefully until last, है ना। मतलब लास्ट तक आपको ध्यान से देखने होंगे, then you can understand careful fully. और आपका एक भी क्वेश्चन मैं गारंटी करता हूँ इससे बाहर नहीं आएंगे और सब के सब बनेंगे। बस ध्यान से देखते रहिएगा, है ना। फोकस कीजिएगा, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, फोकस करना है। टाइम लगेगा क्योंकि हम डिटेल में पढ़ रहे हैं। फाउंडेशन की तरह आप ले सकते हो, हम लोग रिवीजन नहीं कर रहे हैं। रिवीजन के केस में हम लोग देखेंगे कि उसके ऊपर रिवीजन आएगी तो हम लोग 10-20 मिनट में एक एक चैप्टर कवर करेंगे। बट इसमें हम बहुत सारे लेक्चर्स लेंगे। लेक्चर्स बोले तो 5 लेक्चर्स भी लग सकते हैं एक चैप्टर को ख़त्म करने में। सो, हम लोग स्टार्ट करते हैं नया चैप्टर, नया चैप्टर, नया सब्जेक्ट और नई सब कुछ, क्योंकि आज हम लोग आज से ही स्टार्ट कर रखे हैं क्योंकि हम पहले हम लोग इंट्रोडक्शन देखे थे। तो हम पहले देखेंगे फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है। Any quantity which can be measure, जिस चीज़ को हम मेजर कर सकते हैं, जिस चीज़ को हम मेजर कर सकते हैं उसे हम बोल देंगे फिजिकल क्वांटिटी। अब देखो, जिस जिस चीज़ को मेजर करेंगे ऑब्वियस सी बात है उस चीज़ को हम नंबर में ऑब्वियसली उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो हम इसको दूसरे भाषा में ये बोल सकते हैं कि जिस चीज़ को हम नंबर में एक्सप्रेस कर दे वही क्या होती है, फिजिकल क्वांटिटी। कुछ भी। अब देखो एक चीज़ बताता हूँ, बताओ मुझे, पेन जो है आपको कितना पेन होता है, क्या आप इसे एक्सप्रेस कर सकते हो? नहीं कर सकते हो। That is a pen क्या है आपका, फिजिकल क्वांटिटी नहीं है, है ना। तो आप इस तरह से भी समझ सकते हो फिजिकल क्वांटिटी कैसे बोलेंगे, जिस चीज़ को मेजर कर सकते हैं। आप कितने खुशी हो, क्या इस चीज़ को मेजर कर सकते हो? नहीं। That's why ये सब आपका फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। लेकिन अब एक चीज़ बताओ, यहाँ पे एक मतलब आयरन का ये टुकड़ा रखा हुआ है, अब इसका कितना वेट होगा, क्या आप मेजर कर सकते हो? यस। तो ये क्या हो जाएगी, फिजिकल क्वांटिटी हो जाएगी। तो फिजिकल क्वांटिटी क्या होगी कि जिस चीज़ को हम मेजर कर सकते हैं उसे हम लोग क्या बोल देंगे, फिजिकल क्वांटिटी। वही डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है, anything which can be express in number is called physical quantity. Different events in nature takes place in accordance with some basic laws regarding. Exactly मिट गई मुझे, थोड़ा सा मैं इसको पतला कर लेता हूँ ताकि ये Ten will be best I think. Yeah. Anything which uh, can be expressed in number is called physical quantity. Different events in nature takes place in accordance with some basic laws. इनका ये कहने का मतलब different events in nature it takes place in accordance with basic law, मतलब कि नेचर में जो भी चीज़ हो रहे हैं, हम बोल पा रहे हैं, हवा बह पा रही है, बारिश हो पा रही है, धरती घूम रही है, इन सब चीज़ों के पीछे कोई ना कोई लॉ होती है, कोई ना कोई क्या होती है, नियम होती है। उस नियम पे ये सब काम कर सकते हैं। जैसे कि हम धरती को घूम रहे हैं तो उसमें जैसे धरती जो है अर्थ सन के चारों तरफ घूम रहा है, किस कारण से घूम रहा है, क्या कहते हैं आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण वहाँ पे वो रोटेट कर रहा है। तो वहाँ पे एक लॉ है सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है, उसके पीछे भी बहुत केपलर्स के थ्री लॉज हैं कि उसके पीछे क्या क्या होगा कि एरियल वेलोसिटी सेम होगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। हम लोग ग्रेविटेशन उसको डिटेल में पढ़ेंगे, बट टू अंडरस्टैंडिंग दिस कि जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं उनका वो सभी क्या होते हैं आपका किसी किसी लॉ के का मतलब कोई लॉ उसके पीछे होता है, देन वो सब काम होती है। Revealing this law of nature from the observers observed events we need some quantity which are known as physical quantity. मतलब इसको दूसरे भाषा में ये बताया है कि जो हम लोग लॉ है उस लॉ को रिवील करने में के लिए, मतलब उस लॉ को जानने के लिए हमको कुछ क्वांटिटी की ज़रूरत है ताकि हम उस चीज़ को बारे में जान सके। और वो जो क्वांटिटी होती है उसी क्वांटिटी को क्या बोलते हैं, physical quantity. For your kind information हम थोड़ा सा एक चीज़ देख लेते हैं। मान लो कि ये अर्थ सन अर्थ है, अर्थ जो है सन के चारों तरफ क्या करते हैं, इलिप्टिकल ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है। अब ये बताओ कि ये जो इलिप्टिकल ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है तो इस एक्चुअली इसमें मतलब ग्रेविटेशन कारण सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है और रोटेशन कारण रिवॉल्व, और ये इधर वेलोसिटी है इसलिए इसके चारों तरफ एम बी स्क्वायर आपका एम बी स्क्वायर आर इसका क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, सेंट्रीफ्यूगल, एंड ये दोनों फोर्स आपका बैलेंस होता है, इस तरह से ये क्या होता है, घूम पाता है। ना क्वेश्चन इज दिस कि हमको इस ये चीज़ जानने के लिए हमको पहले इसका मास जानना पड़ेगा कि अर्थ, ये जो अर्थ है इसका कितना मास होगा, इस चीज़ को जानने के लिए इसके बीच में कितना डिस्टेंस है उस चीज़ को जानना पड़ेगा, इसका इस सन का कितना मास है वो जानना पड़ेगा, देन हम इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हमको क्या हुई, रिक्वायरमेंट होगी, और इसी चीज़ को हम लोग क्या बोल देते हैं, फिजिकल क्वांटिटी, ताकि हम इस चीज़ को रिवील कर सकते हैं। Now types of physical quantity, physical quantity कितने प्रकार के होते हैं। देखो दोस्तों, फिजिकल क्वांटिटी को डायरेक्टली हम ऑन द मतलब प्रकार ऐसे नहीं बता सकते हैं। किस चीज़ पे आप डिवाइड कर रहे हो फिजिकल क्वांटिटी को, वो, वो उस पर डिपेंड करता है कि फिजिकल क्वांटिटी कितने टाइप्स होंगे। Basis is important to say that कि how many types of will be physical quantity, how many types of physical quantity will be. अब वो बेसिस पता चलता है। फॉर एग्जांपल अगर हम ले लेते हैं physical quantity on the basis of direction, तो वो दो होते हैं, स्केलर एंड वेक्टर।
On the basis of their measurement वो तीन होते हैं, फंडामेंटल, डिराइव्ड और सप्लीमेंट्री। तो किस बेसिस पे आप फिजिकल क्वांटिटी को डिवाइड कर रहे हो, क्लासीफाई कर रहे हो, दैट्स इंपॉर्टेंट। तो पहले हम देखेंगे on the basis of units and their measurement, कि मतलब, अ, फिजिकल क्वांटिटी को यूनिट्स और उसके मेजरमेंट के बेसिस पे कितने टाइप्स में बांटा गया। तो थ्री टाइप्स में कौन-कौन, पहला आ जाता है फंडामेंटल और बेस क्वांटिटी। फंडामेंटल क्वांटिटी को ही क्या कहा जाता है, बेस क्वांटिटी कहा जाता है। Second is derived quantity, second is derived quantity and third is supplementary quantity. अब ये तीनों क्या-क्या होते हैं उस चीज़ को हम देखेंगे। पहले देखेंगे फि-, अ, फंडामेंटल क्वांटिटी या फिर बेस क्वांटिटी क्या होती है। तो physical quantity which do not depend on the other physical quantities are known as the fundamental या फिर बेस फिजिकल क्वांटिटी, जैसे कि length, mass, electric current, time, temperature, luminous intensity, amount of substance etcetera. ये सभी चीज़ें, ये सभी क्या है आपका फिजिकल, अ, सॉरी, अ, फंडामेंटल क्वांटिटी है। क्या होती है फंडामेंटल? तो जो किसी और पे डिपेंड ना करे। इसका मतलब क्या हुआ सर? अब एक चीज़ बताओ, दो चीज़ें दे रहे हैं आपको, अ, जैसे कि मान लो मास है एंड वेलोसिटी है। अब एक चीज़ बताओ, मास का ऐसा यूनिट, मतलब ऐसा मास का यूनिट क्या होता है? केजी, ये हम जानते हैं। और वेलोसिटी क्या होता है? मीटर पर सेकेंड, है ना। मास के अलावा आप हमको लेंथ का बताओ, लेंथ का यूनिट क्या होता है? मीटर, और टाइम का क्या होता है? सेकेंड। अब एक चीज़ देखो, वेलोसिटी का जो आप यूनिट निकाल रहे हो मीटर पर सेकेंड, ये किस पे डिपेंड है? इस मीटर पे और सेकेंड पे। अगर ये मीटर पर सेकेंड ना हो तो इसका यूनिट आप ड्राइव कर ही नहीं सकते हो। कहाँ से आएगा यूनिट? इसको मीटर, ये वेलोसिटी क्या होता है? डिस्टेंस बाय टाइम, डिस्टेंस का उसका यूनिट होना चाहिए, टाइम का यूनिट होना चाहिए। अब देखो जब डिस्टेंस, फॉर एग्जांपल लेंथ या फिर डिस्टेंस जो भी है, उसका अगर हम यूनिट्स ये लें मीटर, ये किसी पे डिपेंड नहीं है। अगर मान लो ये मीटर है तो ये किसी और किलोग्राम से डिफाइन नहीं होगा। इसको हम क्या कहते हैं, एम्पियर से डिफाइन नहीं कर सकते, इसको मीटर से ही डिफाइन करेगा, करना पड़ेगा। तो this is, अब इसके लिए क्या होता है आपको इस चीज़ को ड्राइव करने के लिए, ये तो मैं एक्चुअली यूनिट के केस में बताया, यानी तो जैसे वेलोसिटी है तो वेलोसिटी अगर हम फिजिकल क्वांटिटी के बेसिस बताया तो वेलोसिटी बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम। वो तो मैं वैसे हमको ये ड्राइव्ड क्वांटिटी बतानी चाहिए, ड्राइव्ड क्वांटिटी क्या होती है उस, उस चीज़ का एक्सप्लेनेशन होगी। वट एवर हम आगे क्वांटिटी सॉरी फिजिकल यूनिट्स क्या कहते हैं ड्राइव्ड यूनिट्स हम वहाँ पे यहाँ पे चीज़ें आपको बता दिए, बट एक्चुअली हमको यहाँ नहीं बतानी चाहिए। वट एवर हम इसको इस फिजिकल क्वांटिटी के बेसिस पे बता देते हैं। You know velocity बराबर क्या होता है, सॉरी डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होती है। क्या होती है? डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होती है, डिस्प्लेसमेंट by time. Now tell me that, अब देखो अगर वेलोसिटी को डिफाइन करना है तो हमको डिस्प्लेसमेंट चाहिए और टाइम चाहिए। अगर ये दोनों नहीं है तो हम इसी को डिफाइन कर ही नहीं सकते हैं। तो ये जो वेलोसिटी है किस पे डिपेंडेंट है? डिस्प्लेसमेंट पे, टाइम पे, है ना। तो these are called, मतलब uh, ये जो है वेलोसिटी, इसीलिए इस वेलोसिटी क्या बोलते हैं आपको ड्राइव्ड यूनिट्स नहीं बोलेंगे, इसे हम बोल देते हैं कौन सा quantity, sorry velocity derived quantity होगी, और ये सभी क्या हो गया आपके फिजिकल क्वांटिटी हो गए, है ना। फिजिकल क्वांटिटी बोले तो ये जो है किसी पे डिपेंडेंट नहीं होगा, टाइम को एक्सप्लेन करने के लिए आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है, दैट्स वे क्या हो जाती है, फिजिकल क्वांटिटी हो जाती है। वही अगर ड्राइव्ड यूनिट्स की बात करेंगे तो ड्राइव्ड यूनिट्स क्या होती है, इस दूसरे पे डिपेंड करता है, है ना। कौन सा दूसरा सर? तो ये आपका फिजिकल क्वांटिटी जो होती है उसी पे डिपेंड करता है। जैसे कि हमने यहाँ पे देख लिया डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एक फिजिकल क्वांटिटी है, लेंथ है, और वेलोसिटी टाइम है। बात समझे। एक और मैं एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मान लो फोर्स, फोर्स बराबर क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। अब देखो द्रव्यमान, मास जो है वो क्या है आपका फंडामेंटल Unit है। अब देखो फोर्स इस पर भी डिपेंड कर रहा है, इस पर भी डिपेंड कर रहा है। ये जो है ये फर्दर आपका फंडामेंटल यूनिट्स होती है किसका, velocity by time, velocity by time. और ये वेलोसिटी भी एक फर्दर ड्राइव्ड Unit है किसका, डिस्टेंस बाय टाइम। अभी देखो हम ये मतलब एक्चुअली फॉर्मूला पे नहीं जा रहे, हम चीज़ों को समझने की कोशिश कर रहे हैं। एक्चुअली एक्सेलरेशन बड़ा होता है difference in velocity by time, but हम difference is velocity exact also a velocity, तो हम इस चीज़ को समझने के लिए हम यूज करें वेलोसिटी बाय टाइम। सिमिलरली यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होती है, तो डिस्प्लेसमेंट से बेटर डिस्टेंस से हम समझ सकते हैं, that's why हम यहाँ पे डिस्टेंस लिए हुए हैं। तो हमको अभी फॉर्मूला या फिर एग्जैक्टनेस पे नहीं जानी, हमको समझना है कि क्या बड़ा ड्राइव्ड यूनिट्स होती है और क्या फिर फिजिकल क्वान्टिटी, फिजिकल क्वान्टिटी क्या होती है और ड्राइव्ड क्वान्टिटी क्या होती है। नाउ आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो है इनडायरेक्टली, जैसे मास तो एक्सेलरेशन है, मास क्या है फंडामेंटल क्वांटिटी है, क्योंकि ये किसी पे डिपेंड नहीं करता है। लेकिन एक्सेलरेशन क्या है, ड्राइव्ड क्वांटिटी है। ड्राइव्ड क्वांटिटी किस किस का, वेलोसिटी और टाइम का। तो टाइम क्या हो जाता है आपका फंडामेंटल क्वांटिटी है, लेकिन वेलोसिटी डिपेंडेंट ड्राइव्ड क्वांटिटी है किसका किसका, डिस्टेंस और टाइम का। यहाँ पे डिस्टेंस क्या है, ड्राइव्ड क्वांटिटी है। आप यहाँ सॉरी ये डिस्टेंस आपका फंडामेंटल क्वांटिटी है। आप यहाँ से देख सकते हो कि ये जो है इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं क्या है आपका फंडामेंटल क्वांटिटी पे डिपेंडेंट है। तो ये हो जाती है ड्राइव्ड क्वांटिटी जो कि दूसरे पे डिपेंडेंट हो। ये क्या होती है, दूसरे पे डिपेंडेंट हो, बस these are not dependent on others, these are free. तो जो फ्री होंगे उसे ही क्या बोल देंगे, फंडामेंटल क्वांटिटी। जो दूसरे पे डिपेंड, दूसरे बोले तो फंडामेंटल पे ही डिपेंड होता है कौन, ड्राइव्ड यूनिट्स, तो उसे क्या बोल देंगे, ड्राइव्ड यूनिट्स। क्लियर। तो फंडामेंटल क्वांटिटी किसे बोलेंगे, जिस जो फ्री हो, और फिर जो फ्री ना हो, जो फंडामेंटल यूनिट्स पे डिपेंड करे, उसे हम लोग क्या बोल देंगे, ड्राइव्ड यूनिट्स। जैसे कि work, pressure, area, volume, etcetera etcetera. Next आता है सप्लीमेंट्री क्वांटिटी। सप्लीमेंट्री क्वांटिटी क्या होती है, ये एग्जैक्टली ड्राइव्ड क्वांटिटी कह सकते हो होता है, बट इसका क्या होता है, कोई फंडामेंटल मतलब फंडामेंटली ये क्या होता है, ड्राइव्ड नहीं होती। ये क्या होती है, फंडामेंटली ड्राइव्ड नहीं होती है। इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, मतलब एग्जैक्टली ये ड्राइव्ड यूनिट्स भी होती है और फंडामेंटली भी नहीं होती है। जैसे कि ये एग्जैक्टली दो होते हैं, एक प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल। प्लेन एंगल जैसे कि मान लो कि हम ये हो गए, तो ये जो एंगल है प्लेन एंगल हो जाती है। और इमेजिन कीजिए तो ये जो एंगल हो रही है, इस यहाँ पे एक आ, मतलब एंगल हो रही है, जैसे मान लो कि कीप होती है, उल्टा कीप, या फिर बर्थडे, आप बर्थडे कैप देख सकते हो, एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही होता है, इसमें एक रबर लगा हुआ होता है, तो उसका जो ये एंगल बीच में बन रहा है उस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, सॉलिड एंगल, इसे बोलते हैं प्लेन एंगल। ये जो होता है, ये क्वांटिटी क्या होता है, ये भी एक फिजिकल क्वांटिटी है, इसे भी हम मेजर कर देते हैं। जैसे मान लो थीटा हो गया, इसको हम मेजर करते हैं। बट ये जो होता है एग्जैक्टली फंडामेंटल, ना ही फंडामेंटल क्वांटिटी एक्सप्रेस होती है, ना ही दूसरा क्या कहते हैं खुद से बनी होती है, दूसरे पे भी डिपेंड होती है और खुद के भी होती है। बातें समझ में आ रही है? थोड़ा सा मैं एक्सप्लेनेशन के लिए और जाता हूँ, I hope आपको समझ में आ रही होगी। थोड़ा सा ओवरफ्लो हो तो चीज़ों को माइंड में रखना है, फर्दर जो हम आगे पढ़ते जाएंगे वो हम क्लियर हो जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक एंगल है, हम प्लेन एंगल की ही बात करते हैं, ये थीटा है, ये मान लो कि ये आर्क है, आर्क का मान लो एल और ये आर रेडियस। अब देखो तो ये जो आर्क है, आर एल बराबर क्या होता है, मान लो ये आर्क है तो आर्क बराबर मीन्स एल बराबर क्या होता है, आर थीटा। अब देखो ये जो लेंथ है ये भी लेंथ है, लेकिन थीटा जो होता है ये लेंथ है, ये भी एक लेंथ है, और ये दोनों क्या होता है, फंडामेंटल क्वांटिटी है। दोनों क्या है, फंडामेंटल सॉरी क्या है, हाँ क्वांटिटी है। But theta is not the fundamental quantity. Theta क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि थीटा जो होता है इसी फंडामेंटल क्वांटिटी के बाहर है और ना ही ड्राइव्ड क्वांटिटी भी आती है। क्योंकि अब अब यहाँ से तो बोल सकते हो कि थीटा बराबर सर एल बाय are होगा, तो एल is length और आर भी लेंथ, तो दोनों पर डिपेंड है। लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होती है दोस्तों। क्या होती है सर? तो जब हम आगे पढ़ेंगे कि डायमेंशन, आगे हम पढ़ेंगे डायमेंशन, तो इसमें डायमेंशन नहीं होता है। That's my point, that is why इसे हम अलग रखते हैं। अभी हम ये बताना नहीं चाह रहे थे, हम जब हम क्वांटिटी पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी हम क्या कहते हैं सप्लीमेंट्री क्वांटिटी, सॉरी जब हम यूनिट्स पढ़ेंगे तो वहाँ पे सप्लीमेंट्री और को यूनिट्स को देखेंगे, बट फॉर द बेटर मतलब अंडरस्टैंडिंग हम यहीं पे एग्जैक्टली इस चीज़ को बता दिए। क्यों? क्योंकि ये जो थीटा होती है ये तो डिपेंडेंट होती है, लेकिन इसमें डायमेंशन नहीं होती है। लेकिन ये जो आपने अभी हम पढ़े हैं ड्राइव्ड यूनिट क्वांटिटी, ये क्या होती है, डिपेंडेंट भी होती है और इसका डायमेंशन भी होता है। That's why both are different. और आई होप सप्लीमेंट्री क्वांटिटी आपको समझ में आ गई होगी। तो on the basis of their measurement हमने फिजिकल क्वांटिटी को थ्री टाइप पार्ट्स टाइप्स में डिवाइड कर दिए हैं। नाउ हम देखेंगे on the basis of direction and their magnitude.
डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड के बेसिस पे देखेंगे तो <coughs> सॉरी, फिजिकल क्वांटिटी दो टाइप्स के होते हैं। कौन कौन? एक होता है स्केलर, दूसरा होता है वेक्टर। एक तीसरा भी होता है दोस्तों, जिसे हम बोलते हैं टेंसर। दोस्त तीसरा क्या होता है? टेंसर। बट ये जो है आपको एमएससी में पढ़ाई जाएगी, टेंसर क्वांटिटी एक्चुअली होती क्या है, है ना। मतलब आ, क्या कहते हैं, बस नाम जान लेना, एक टेंसर क्वांटिटी होती है, but these are not for the study now. ये आपको एमएससी में आके पढ़ाई पढ़ने को मिलती है। इसका बहुत सारे टाइप्स होते हैं, means you can say there is an chapter tensor quantity. So हम उस पर नहीं जाते हैं। तो पहले देखिए कि स्केलर क्वांटिटी क्या होती है। एक ऐसा देखो ऊपर में पढ़ा देखना है कि on the basis of direction and their magnitude, direction और मैग्नीट्यूड के बेसिस पे। तो एक क्वांटिटी जो सिर्फ मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करे और दूसरा जो इस दोनों पे डिपेंड करे, ये दो टाइप्स हो गई। तो स्केलर क्वांटिटी क्या होती है? जो सिर्फ मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करे, और वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है? जो दोनों पे डिपेंड करे। तो वही चीज़ें हैं, वही हम यहाँ पे लिख रखे हैं। A physical quantity which has only its magnitude but no direction is called scalar quantity, जैसे कि distance, energy, power, time, speed etcetera. Vector quantity क्या होती है? Physical quantity which has magnitude as well as direction, जिसके पास खुद का मैग्नीट्यूड भी हो और डायरेक्शन भी हो, उसे ही क्या बोल देंगे लोग? वेक्टर क्वांटिटी। ये क्या होता है, इस चीज़ को बताओ सर। अब एक चीज़ ध्यान से देखना, मान लो ये ब्लॉक है, ये क्या है? ब्लॉक है, आप इधर से धकेल रहे हो, ठीक है, एफ फोर से आप क्या कर रहे हो? धकेल रहे हो। नौ अब है क्या कि एक मतलब ये मान लो क्या कहते हैं आप, आ, कोई ऑब्जेक्ट है, इसका आप वेट कर रहे हो, ठीक है। अब एक चीज़ देखो कि आप इधर धकेल रहे हो तो मूवमेंट किधर होगी? इधर होगा। आप इधर धकेल रहे हो तो मूवमेंट किधर करेगी? ऑब्जेक्ट इधर करेगी। अब एक चीज़ ध्यान से देखो, आप इधर वेट कर रहे हो, इधर से देखो इसको, इधर से देखो, इधर से देखो, या किधर से भी देखो, आपको इस चीज़ में कोई फ़र्क नहीं दिखेगा, क्योंकि वेट अगर मान लो इसका पाँच के जी है तो पाँच के जी ही होगा। अभी आपका यहाँ पे पाँच के जी वेट अगर यहाँ से दिख रहा है तो यहाँ से ही होगा, यहाँ से वही होगा। लेकिन अगर आप इस फोर्स को यहाँ से देख रहे हो और फिर कुछ देर बाद आप यहाँ, जैसे कि मान लो कि यहाँ पे है, ये आप इधर से देख रहे हो तो आपको तो कुछ इधर फोर्स लग रही हुई है, लेकिन आप इधर इधर से देखोगे तो आपको लगेगा कि फोर्स क्या कहते हैं आपको उल्टे दिशा से लग रही है, क्योंकि आप देख रहे हो इधर और आपको इधर से लग दिख रही है। तो इसको एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेन करने के लिए आपको डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट हो गई। ऐसे दूसरी बात है, अगर ये समझ में नहीं आ रही है तो दूसरी चीज़ देख लेते हैं। मान लो कि कोई गाड़ी इधर जा रही है, मान लो वी वेलोसिटी से जा रही है, तो अगर आप देखो, अगर आप इस चीज़ को देखोगे तो आपको एक सर्टेन डायरेक्शन दिखेगी कि इस डायरेक्शन में जा रही है। आप किसी भी डायरेक्शन में नहीं बोल सकते हो। जैसे मान लो हम कोई भी दूसरा आदमी आया यहाँ पे और पूछ रहा है आपसे कि ये जो गाड़ी है किधर जा रही है, तो आपको बताना पड़ेगा सर्टेन डायरेक्शन में जा रही है। आप इधर बता दोगे तो फिर गलत हो जाएगा। तो अब इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए, इसके वेलोसिटी को एक्सप्लेन करने के लिए आपको सर्टेन डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ी।
है ना? तो that's that's the my point कि अगर इसको एक्सप्लेन करने के लिए आपको डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है तो हो जाती है वेक्टर क्वांटिटी, और जिसको एक्सप्लेन करने की कोई डायरेक्शन की जरूरत नहीं होती उसे बोल देते हैं स्केलर क्वांटिटी। That's it. इसमें और कोई बड़ी चीज़ें नहीं होती है। Scalar vector I hope clear होगी आपको। स्केलर क्वांटिटी जिसको दिखाने के लिए आपको डायरेक्शन की ज़रूरत हो, नहीं तो वो तो वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगी। यहीं पे ये बॉल का एग्जांपल ले लेते हैं। अगर ये ऑब्जेक्ट इधर मूव कर रही है तो आप हंड्रेड परसेंट ये बोल सकते हो कि फोर्स इधर लग रही है तभी इधर मूव कर रही है, है ना। अगर इधर फोर्स लग, इधर मूव कर रही है तो फोर्स किधर और डायरेक्शन में नहीं लग सकती है। तो अब यही फोर्स को एक्सप्लेन करेंगे आपको डायरेक्शन दिख रही, डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट हो गई। अब किधर भी फोर्स लगा दो ऐसा थोड़ी ना हो सकता है कि इस डायरेक्शन में फोर्स लगा दो, उसका एक मायने होती है कि जिस डायरेक्शन में हम फोर्स लगाएँ उस डायरेक्शन में आपको क्या हो जाएगी, मूवमेंट होगी। तो इसको एक्सप्लेन करने के सर्टेन डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट होगी, that's why इसे हम लोग क्या बोल देंगे, वेक्टर क्वांटिटी। तो स्केलर क्वांटिटी में क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड्स होंगे, और फिर वेक्टर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होंगे। मैग्नीट्यूड मतलब अमाउंट, मैग्नीट्यूड मतलब क्या बोल सकते हो, अमाउंट। जैसे पाँच के जी था तो पाँच के जी क्या हो गया, अमाउंट हो गया। और यहाँ पे पाँच न्यूटन का फोर्स लगा रहे थे साउथ में, मान लो इधर ईस्ट हो गया तो ईस्ट में, तो ये पाँच न्यूटन मैग्नीट्यूड हो गया और ये ईस्ट डायरेक्शन हो गया, और ये क्या हो गया, मैग्नीट्यूड। तो जो जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड हो उसे हम बोल देते हैं स्केलर, और जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों उसे क्या बोल देंगे, वेक्टर। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गई होगी। थोड़ा सा हम चीज़ गलत हो गई, हम पहले यहाँ पे देखते हैं यूनिट्स को, तब हम यहाँ पे आएंगे। क्लियर, पहले हम देखते हैं वहाँ पे, तो हम चीज़ों को फिर से यहाँ पे एस I units के बारे में थोड़ा सा देखना पड़ेगा। तो वो ऊपर आ गई, सॉरी स्लाइड बनाने में मिस्टेक हो गई है, कोई बात नहीं है, हम इसको पढ़ के देन ऊपर पढ़ेंगे। क्या ये सही है, ये सही है। चलो पहले अब हम आते हैं यूनिट्स। हमने फिजिकल क्वांटिटी समझा, फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है, अब हम समझेंगे Unit. Unit क्या होती है, ये Unit लाइक क्यों गई, एक चीज़ बताओ, आप यहाँ से यहाँ गए, मान लीजिए आपका घर है और ये आपका स्कूल है, आप घर से स्कूल गए हो, बता सकते हो कितना गए हो, क्या गए हो? सिर्फ आपको ये बताने के अलावा आप घर से स्कूल गए हो ये नहीं बता सकते हो कि कितना गए हो, क्या गए हो। इसको बताने के लिए यूनिट्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो फिर से सर यूनिट्स क्या होती है, हमने क्या किया, इस आपके घर और स्कूल के बीच को तीन भागों में मान लिया, मान अभी इसे मान के ही चलना है, तीन भागों में बांट दिया। हम इसको कुछ मान लेते, मान लेते कि इसको एक बोलेंगे, क्या बोलेंगे, एक। तो आप कितना गए, तीन गए, क्या गए, तीन गए, ये भी एक गए, ये भी एक, तीनों बराबर है, तो आप टोटल कितने गए, तीन गए। अब देखो ये तो तीन गए, सिर्फ और सिर्फ सिर्फ डिस्टेंस ही तो नहीं है। अगर हम मान लो कि आपने क्या किया, दूसरे, दूसरा मतलब आपने क्या किया, आप चीज़ को समझ रहे तो हो कि अब एक थ्री के जी का ऑब्जेक्ट है, मान लो एक ये ऑब्जेक्ट है जो कि थ्री के जी का है। तो अब हमने क्या किया, ऐसे इसको समझने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको तीन भाग में बांट देते हैं। मान लो कि ये जो भाग है ये एक के जी था, ये सॉरी एक के जी नहीं बोलना है, मान लो ये एक है, ये भी क्या है, एक है। हमने क्या किया, जैसे मैंने एक के जी बोल के गड़बड़ा दिया, आप कंफ्यूज हो गए होंगे। अब एक चीज़ मान लो ये हमारे पास क्या है, एक ऑब्जेक्ट है, इसका वेट कितना है आपको तो पता नहीं है वेट कितना है। इसको वेट पा जाने के लिए हम मान लेते हैं ये, इसको भी तीन भाग में बांट दिए, इसको मान लेते हैं एक, इसको मान लेते हैं दो, इसको मान लेते हैं सॉरी ये तीनों बराबर बराबर ही है, तो हम एक एक मान के ही चलते हैं। ये भी एक है, ये भी एक है, ये भी एक है, इसका टोटल कितना हो गया तीन। अब देखो ये यहाँ पे हम लेंथ माप रहे थे और यहाँ पे वेट माप रहे थे, कोई डिफरेंस तो नहीं चल रहा है पता। अब इस डिफरेंशिएट डिफरेंस जानने के लिए हमने क्या किया, इसके साथ कुछ और लगा दिया ताकि हम इस चीज़ में डिफरेंस पता कर सकें कि आखिर हम क्या चीज़ मेजर कर रहे हैं। नहीं तो हमने भी इसको मेजर किया तो तीन आया, इसको मेजर किया तो ये भी तीन आया, तो दोनों में फ़र्क क्या हुआ सर, है ना। तो इसको फ़र्क, अब यहाँ कहीं पे आपको थ्री किलोग्राम लिखा है, यहाँ पे कहीं पे थ्री मीटर लगा है, अब इसको जानने के लिए आप कैसे पता कर सकते हो कौन किलोग्राम है कौन मीटर है। तो हमने क्या किया, अलग अलग Unit physical quantity को मेजर करने के लिए हमने सर्टेन नाम दे दिए उसी, उसके उसके लिए। क्या नाम दे दिए, तो लेंथ को मापने के लिए हमने मीटर नाम दे दिया कि ये जो सर्टेन डिस्टेंस हम माने थे ना, इसको एक ना बोल के एक मीटर बोलो। ये जो सर्टेन डिस्ट, ये जो पार्ट टुकड़ा किए थे हम इस ऑब्जेक्ट का, इसको एक ना मान के एक के जी कर दो। तो अब ये कितना हो गया, एक के जी, दो के जी, तीन के जी, और ये कितना हो गया, एक मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, तो तीन मीटर। तो ये लेंथ कितना था, तीन मीटर था। अब आप कह सकते हो कि आपसे जो स्कूल गए हो कितना गए हो, तीन मीटर गए हो, है ना। और ये जो वेट है ये कितना है, तो तीन के जी है। अगर Unit नहीं रहेगा तो फिजिकल क्वांटिटी अधूरा हो जाएगा, हम उसको एक्सप्लेन ही नहीं कर सकते हैं फिजिकल क्वांटिटी को। That's the unit. Unit क्या है, एक, एक हमने क्या कर रखा है, मान रखा है इस चीज़ को, क्या कर रखा है, मान रखा है। और इसीलिए इस इसे जो हम माने हैं, इसी मान्यता क्या बोलेंगे, फिजिकल सॉरी Unit बोलेंगे। क्या बोलेंगे, Unit. क्लियर। तो जितने भी फिजिकल क्वांटिटी होंगे उतने उनके अपने अपने यूनिट्स होंगे, तभी ना उसको हम डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे, मेजर कर पाएंगे। अगर यूनिट्स नहीं होगा तो फिर कैसे मेजर करोगे। अब ये चीज़ पता ही नहीं होता कि हम एक टुकड़ा गए, दूसरा टुकड़ा, तीसरा टुकड़ा, तो उसको मेजर नहीं कर सकते थे। That's my that's the unit. आपको Unit क्लियरली समझ में आ गई होगी कि Unit क्या होती है, हम उस चीज़ को मेजर करते हैं, किसी चीज़ को मेजर करने के लिए रिक्वायरमेंट होती है। तो to measure a physical quantity standard value of same physical quantity. Standard value तो हमने देखो बोला था ना, तीन भाग में इसको बांटे थे ना, तो ये जो एक भाग था इसे ही बोलते हैं standard value, which indicate that how many times the standard physical quantity used to measure the whole physical quantity. The standard value of the physical quantity is known as its unit, and when it And when any given quantity measure in the terms of unit the process is called measurement. अब ये कह रहा है कि हमने जो तीन बार मापा है तो ये जो थ्री, जैसे मान लो कि ये लेंथ है और ये मान लो पाँच, फाइव मीटर का लेंथ है, तो इसका फाइव मीटर का मतलब क्या कि एक एक मीटर पाँच बार है, पाँच टुकड़े में है ये, ये एक एक मीटर आप पाँच टुकड़े में है, पाँच टुकड़े में। That is the meaning of the unit. अगर ये पाँच मिनट कोई बोल रहा है, इसका मतलब ये जो लेंथ है ये पाँच वन वन टुकड़े में क्या है, बटे हुए हैं। और इस ये जो इसको मेजर करने के जो इसको जो मापने की प्रोसेस होता है उसी प्रोसेस को बोलते हैं मेजरमेंट। तो आप यहाँ पे डिफाइन भी कर सकते हो कि the process to measure any physical quantity is called measurement. The process to measure physical quantity is called measurement. आप इस तरह से डिफाइन इसको कर सकते हो। I hope आपको क्लियर होगी होगी कि यूनिट्स क्या होती है। यूनिट्स हम किसी चीज़ को फिजिकल क्वांटिटी को एक्सप्रेस करने के लिए क्या होती है बताई जाती है। जैसे कि फोर्स है दस न्यूटन, तो ये न्यूटन क्या हो गया, फोर्स का यूनिट हो गया। अगर ये न्यूटन नहीं होता तो दस का कोई मतलब ही नहीं बनता। दस मतलब क्या सर, बातें समझ में आ रही है। तो वही बता रहा है कि here ten indicate the unit of the force, one newton is ten times use to measure the force of ten newton. वही कह रहा है कि यही जो स्टैंडर्ड वैल्यू बनाया होगा कि इतना फोर्स लगाएँगे तो इसे हम वन न्यूटन बोलेंगे, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इससे दस गुना ज़्यादा फोर्स लग रहे हैं। That is why यहाँ पे इसे दस न्यूटन लिखा है। जिस तरह से हम यहाँ पे अगर तीन मीटर बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये जो डिस्टेंस हम मान रखें कि इसे एक मीटर बोलेंगे तो इस यहाँ पे कितना टाइम्स ये है, तीन, थ्री टाइम्स है। That's why ये क्या हो रखा है, तीन मीटर, एक दो तीन। I hope ये आपको क्लियर हुई हो गई होगी। क्लियर। अब देखो फंडामेंटल को यूनिट्स को भी डिवाइड किया गया है ना, किस किस बेसिस पे, तो फंडामेंटल, ड्राइव्ड और सप्लीमेंट्री। अब देखो कि यहाँ पे एक और आप देखोगे कि हम जो यहाँ पे फंडामेंटल, डिराइव्ड और सप्लीमेंट्री देखते हैं, ये तो वही वाली है। कौन सी वाली, ऑन द बेसिस हमने फिजिकल क्वांटिटी को जो डिवाइड बेसिस पे डिवाइड किए थे, किसके बेसिस पे, मेजरमेंट के बेसिस पे, है ना। तो ये तो उसी बेसिस पे है, तो ये बेसिस पे क्यों नहीं है सर? अब देखो क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें हम लोग मेजर कर रहे थे, इसमें हम कोई मेजर नहीं करते हैं, इसमें कोई हम मेजर नहीं करते, इसलिए इस बेसिस पे जो हम डिवाइड किए हैं उसका कोई क्वांटिटी यूनिट नहीं होती है। क्या होती है, यूनिट नहीं होती है। That is why आपको यही तीन, तीन क्वांटिटी वो मिले हैं। क्यों? क्योंकि इसी तीनों जो हम फिजिकल क्वांटिटी में किए थे इसे हम मेजरमेंट कर रहे थे, that's why हम यहाँ पे क्या किए, थ्री यूनिट होगा। और यहाँ पे मेजरमेंट किया ही नहीं है, या फिर कोई मेजरमेंट हमने नहीं किया, हमने तो सिर्फ डायरेक्शन और बिना डायरेक्शन वाले को पता किया। That is why यहाँ पे क्या हो जाएगी, आपका यूनिट नहीं होगी इसका, जो इसका यूनिट होगी वही इसका भी यूनिट होगी।
क्योंकि हमने यहाँ पे सिर्फ तो डायरेक्शन को ही चेंज किया ना, हमने सिर्फ क्या किया है, डायरेक्शन को ही देखा है, हमने और इसमें कोई बदलाव नहीं किया है। मैग्नीट्यूड इसमें भी था, इसमें भी था, हमने सिर्फ इसमें डायरेक्शन चेंज किया है। तो दैट्स में वो है कि हमने क्या किया, इसीलिए ये थ्री टाइप्स के यूनिट होंगे। मीन्स जो फिजिकल क्वांटिटी फंडामेंटल क्वांटिटी को मापेगा उसे लोग फंडामेंटल यूनिट्स, ड्राइव क्वांटिटी को जो मेजर करेगा ड्राइव यूनिट्स, और सप्लीमेंट्री क्वांटिटी को जो मेजर करेगा सप्लीमेंट्री यूनिट बोल देंगे। क्लियर। और फिर, फिर स्केलर और वेक्टर को मेजर करने के लिए कोई यूनिट्स नहीं होती है, जो ऊपर हम पढ़ रखे हैं उसी का होता है। क्लियर। तो फंडामेंटल यूनिट्स क्या होती है, तो units fundamental quantity are called fundamental unit, जो कि हम लोग क्या कहते हैं फंडामेंटल क्वांटिटी या फिर सॉरी फंडामेंटल क्वांटिटी या फंडामेंटल क्वांटिटी का जो यूनिट्स होते हैं उसे क्या बोलते हैं, फंडामेंटल Unit, है ना। फंडामेंटल क्वांटिटी को जिस यूनिट में मेजर करते हैं उसे हम लोग फंडामेंटल यूनिट बोल देंगे। तो कितने फंडामेंटल यूनिट्स हैं, तो सेवन। कितने सेवन फंडामेंटल यूनिट्स हैं, सेवन फंडामेंटल यूनिट्स हैं। कौन कौन, metre, kilogram, second, ampere, kelvin, candela and mole. और इसी सातों का यूज करके जितने भी फिजिकल क्वांटिटी हैं, derived quantity, exactly derived quantity, उन सबको इसी से ड्राइव की गई है। Clear. These units are used as standard for the concerned physical quantity and other independent each other. मतलब कि हम अदर फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए इसको बनाई गई है। ये क्या होता है, फ्री होता है सबसे। Initially only metre, kilogram and second were considered to be fundamental unit. पहले जो था हमने जो यहाँ पे सात मान रखे हैं, लेकिन पहले कितना था, तीन ही था। कौन कौन, मीटर, किलोग्राम, सेकंड। लेकिन बाद में एम्पियर, केल्विन, कैंडेला और मोल ये चारों को ऐड की गई। Later on units of the ampere, ये केल्विन, कैंडेला और मोल, इन सबको यहाँ पे ऐड की गई है। ठीक है। ड्राइव यूनिट्स क्या होती है, the units of all over other physical quantity except fundamental physical quantities which are obtained with the help of fundamental quantities are called derived units. मतलब कि जितने भी फिजिकल क्वांटिटी है फंडामेंटल क्वांटिटी को छोड़ के उन सबको मेजर करने में जो यूनिट रिक्वायर्ड होती है उसे हम बोल देंगे ड्राइव यूनिट्स। जिस तरह से हमने ऊपर देखा था कि फंडामेंटल क्वांटिटी क्या होती थी, सॉरी ड्राइव्ड क्वांटिटी क्या होती, फंडामेंटल क्वांटिटी से आ रही थी, सिमिलरली ड्राइव यूनिट्स भी क्या होगी, फंडामेंटल यूनिट से आएगी। सप्लीमेंट्री यूनिट क्या होगा, जो सप्लीमेंट्री क्वांटिटी को मेजर करने के लिए यूज हो उसे हम लोग क्या बोल देंगे, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी बोल देंगे। क्लियर। सप्लीमेंट्री क्वांटिटी कौन कौन होते थे, तो आपका प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल। तो प्लेन एंगल और यूनिट ऑफ प्लेन एंगल और unit of solid angle. Clear. इसका जो यूनिट होता है रेडियन एंड स्टेरेडियन होता है। क्या होता है, रेडियन। उसे ऊपर हम टेबल जो हम देखे थे, मिस किए थे, उसमें यही चीज़ें मेंशन की गई है।
रेडियन एंड स्टेरेडियन, वो ऊपर हम यहाँ पे लिखा हुआ है। हमने जो भी सेवन फंडामेंटल क्वांटिटी पढ़े थे, कौन कौन? Length, mass, time, current, thermodynamic temperature, amount of substance और ल्यूमिनस इंटेंसिटी, यही चार फंडामेंटल क्वांटिटी होते हैं। इसका यूनिट्स कौन कौन होते हैं? तो लेंथ का Unit मीटर होता है, मास का किलोग्राम, मतलब लेंथ को हम किसे मेजर करेंगे? मीटर में। मास को किसे मेजर करेंगे? किलोग्राम में। टाइम को सेकेंड में, करंट इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में, टेम्परेचर को केल्विन में, सब mole of amount of substance को मोल में और ल्यूमिनस इंटेंसिटी को कैंडेला में। आप देखो कहीं भी हम यूनिट्स लिखेंगे तो <clears throat> जैसे कि ये इसका वेट है, इसका मास है, तो मान लो कि थ्री है, तो थ्री किलोग्राम यहाँ पे लिखना पॉसिबल नहीं है पूरा किलोग्राम। तो इसको शॉर्ट में लिखने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ सिंबल बना दिए हैं कि सब भाई अगर एम लिखे हैं तो इसका मतलब समझना कि मीटर है, अगर के जी लिखे तो इसका समझ मतलब समझना किलोग्राम है, और एस लिखे हैं तो इसका मतलब समझना सेकंड है। तो these are symbols, है ना। ये जो ए है वो एम्पियर होती है, एम्पियर का सिंबल होती है, ये जो के है वो केल्विन का सिंबल होती है, कैपिटल के है ये। और फिर मोल एम ओ एल जो है वो एम ओ एल ई मोल का क्या कहते हैं आपका क्या सिंबल होती है, और सी डी जो होता है कैंडेला का क्या होती है, Unit होती है। अब देखो यहाँ पे इसका कुछ डिफिनेशंस दी गई है, तो ये डिफिनेशंस वैसे हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, बट फर्दर हम जान लें तो ठीक ही है, बट ज़्यादा इसका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वैल्यू नहीं है। What ever <clears throat> ये जो एक मीटर है, हमने अभी भी देखा था कि हम किसी भी यूनिट्स को, Unit क्या होती है, तो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए क्या किया, हम कुछ दूरी को मान लें, इसको मान लो कि एक, और इसी से पूरा दुनिया पे हम कोई चीज़ मेजर कर रहे हैं। अगर मान लो ये भी लेंथ है, तो ये जो हम इस चीज़ को मापे थे इसमें देखेंगे तो ये कितना बार आ रहा है, जितना बार आ रहा है वही क्या हो जाएगा। अब देखो कितना बार है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच मीटर। अब देखो यहाँ पे आपको लेंथ डिफरेंट अलग अलग दिख रहा हो, कोई बड़ा छोटा, तो उस चीज़ को मेंशन नहीं करना है क्योंकि हमने बस ड्रॉ कर दिया है, उस एग्जैक्टली सेम होना चाहिए। जब हम मेजर करते हैं तो सेम हो मेजर करते हैं, कोई दिक्कत। तो ये जो हम एक मीटर इसको फिक्स वैल्यू मान रखें हैं, स्टैंडर्ड वैल्यू मान रखें, ये क्या होती है, तो इसके बारे हमको 1983 में क्या चली गई पता चली थी। ये क्या होती है, one by one ten hundred thousand ten thousand hundred thousand million ten million hundred million, two hundred ninety nine million seven hundred ninety two thousand four hundred fifty eight times means इतना सेकेंड। अब इसको शॉर्ट में अगर बोले तो one by three into ten का पावर एट, मतलब इस तरह से बोलना गलत है क्योंकि इसमें भी बहुत वैरी कर सकता है, बट एग्जैक्टली ये होता है। इसको आप इस तरह से शॉर्ट में मान सकते हो, इतना second one by three into ten का पावर एट सेकेंड, मतलब आप ओवरऑल एग्जैक्टली हम इसका एक आइडिया दे तो जीरो पॉइंट एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, zero point zero zero three, हाँ थ्री थ्री जा नाइन, तो इतना इतना सेकेंड में जो लाइट ट्रेवल करता है उसी को हम लोग क्या बोल देंगे, एक मीटर बोलेंगे। मतलब इतना सेकंड में जितना भी लाइट ट्रेवल कर जाए उसे क्या बोलते हैं, एक सेकंड। जिसमें कंडीशन क्या है, वैक्यूम में ट्रेवल करना चाहिए। किसमें? वैक्यूम में ट्रेवल करना चाहिए। उस वैक्यूम में, वैक्यूम मतलब क्या होता है, जहाँ पे कोई मीडियम अवेलेबल ना हो, जो मीडियम अवेलेबल ना हो उसमें अगर इतना सेकंड में जितना लाइट ट्रेवल करेगी डिस्टेंस, उसी को क्या बोल देंगे हम लोग, एक मीटर बोलेंगे। एक किलोग्राम क्या बोलेंगे? देखो ये सभी मानी गई है, ये कोई भगवान के द्वारा भेजा गया गिफ्ट नहीं है। हम लोगों ने इसको क्या कर रखा है, मान रखा है कि भाई इतना अगर डिस्टेंस है तो उसको हम लोग एक किलोमीटर मापेंगे। उसी तरह से अब एक क्या है कि एक प्लेटिनियम, प्लेटिनम और इरिडियम का एलोय है, प्लेटिनम इरिडियम का एक एलोय है जिसका एक सिलेंड्रिकल शेप है। सिलेंड्रिकल शेप क्या होता है, ये वाला। और ये एक टुकड़ा रखा है कहाँ पे, सॉरी मैं भूल रहा हूँ, इंटरनेशनल प्रोटोटाइप, हाँ inter international bureau of weight यहाँ पे रखा हुआ है। इस, इस इसका शेप, मतलब कि ये, ये जितना बड़ा है ना ये सिलेंड्रिकल शेप का, उतना ही वहाँ कहाँ रखा गया, इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ वेट में रखी गई है। ये जो अमाउंट, इसका जो इतना वैल्यू होगा उसी को क्या बोल देंगे हम लोग, एक किलोग्राम बोलेंगे। ये मान रखी गई है कि ये जो भाई ये है ना, इसका हम लोग जो ये ऑब्जेक्ट है हमारे पास, ये इसको हम लोग एक किलो मापेंगे। जैसे एक, एक आप गाँव समय देखे होंगे कि लोग पत्थर का एक टुकड़ा मान लेते बोलते हैं एक किलो का है, सिमिलरली मान सकते हो ये कम्प्लीटली एक किलो है, ऐसा की गई है, मान ली गई है। <clears throat> एग्जैक्टली ये कब हुई थी, तो 1889 में इसके बारे में हुई थी। ये अभी भी रखा हुआ है, अगर हम वजन बनाने वाले कोई ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो हम इसी से कंपेयर करते हैं। क्लियर। सेकंड जो है आपको क्या होता है, एक सीजियम 133 एटम है। सीजियम 133 एटम इतना बार वाइब्रेट जितना देर में करती है उसी टाइम को हम लोग बोलते हैं एक सेकेंड। मतलब इतना टाइम्स मैं बोल रखा हूँ तो आप पढ़ लो, one ten hundred thousand ten thousand hundred thousand million ten million hundred million billion nine billion one hundred ninety two million six hundred thirty one thousand seven hundred seventy. इतना टाइम्स अगर वाइब्रेट जितना देर में करेगा उसे ही बोलते हैं सीजियम है, उसे सॉरी उसे ही बोल देंगे एक सेकेंड। कौन सा एटम? सीजियम एटम। एक्चुअली ये एक रेडियो एक्टिव मेटल्स है, ये इसका एटम्स वाइब्रेट करता है एक्चुअली, तो इतना टाइम्स जितना देर में वाइब्रेट करता है उसे ही बोल देते हैं एक सेकेंड। इसके बारे में पता कब चला था, तो नाइन नाइनटीन सिक्सटी सेवन में इसके बारे में हम लोग डिफाइन किए थे इस तरह से। यू कैन इमेजिन, मतलब कह सकते हो इस तरह से दूसरे भाषा में ये कह सकते हो कि सीजियम एटम जो है एक सेकेंड में इतना टाइम्स वाइब्रेट करती है। That's my point. The ampere, इसके बारे में पता कब चली थी? 1948 में, मतलब हमारे देश जब आज़ाद हुआ था उसके एक साल बाद।
नेक्स्ट क्या है? Kelvin. The kelvin is the fraction of 123। अब ये one, one by two point three, two seventy three point six, one six जो है, इसी फ्रैक्शन में हम लोग क्या बोलते हैं, वन केल्विन। यहाँ पे जो है आपका ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर देखने को मिलेंगे। ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर क्या होता है आपका, यहाँ इस टेम्परेचर पे वाटर जो है liquid form, solid form and gases form, इस तीनों फॉर्म में आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हो। This is the triple point of water, मतलब इतना टेम्परेचर पे आप वाटर का जो है वेपर फॉर्म, सॉलिड फॉर्म और गैसेस फॉर्म तीनों चीज़ देख सकते हो। तो वही टेम्परेचर हम लोग क्या बोल देंगे, एक केल्विन। और इसके बारे में कब पता चली थी, 1967 में। नेक्स्ट, एक मोल किसे बोलेंगे, 0.012 kilogram of carbon, carbon element का नाम है, है ना, तो वो उसका इतना किलोग्राम कार्बन को हम लोग क्या बोल देंगे, एक मोल। इसका फॉर्मूला होता है given mass by molar mass, given mass by, पता नहीं it's not working well, given mass by molar mass, है ना। ये एक फॉर्मूला होता है किसका, मोल का निकालने का फॉर्मूला। द कैंडेला, इसके बारे में कब पता चली थी, 1979 में पता चली थी। इसको कैसे डिफाइन करेंगे, तो इन मतलब क्या होता है कि एक सर्टेन डायरेक्शन में जो मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन होती है जिसका फ्रीक्वेंसी इतना हर्ज हो, उस फ्रिक्शन का इतना डायरेक्ट one by one six hundred eighty three watt पर स्टेरेडियन। स्टेरेडियन हम आगे पढ़ेंगे, ये आपका सप्लीमेंट्री एंगल का होता है। इस, ये जो होगी इसे ही बोल देंगे एक कैंडेला। क्या बोलेंगे, एक कैंडेला। इसके बारे में कब पता चली थी, 1979 में पता चली थी। Now we further move from move to supplementary units and their symbol and SI system. ये एसआई सिस्टम क्या है, हम आगे पढ़ेंगे सिस्टम ऑफ Unit, उसमें हमको पता चल जाएगी सिस्टम एसआई Unit क्या होती है। Plane angle, solid angle. Plane angle को हम रेडियन मेजर करते हैं और सॉलिड एंगल को स्टेरेडियन में। कैसे डिनोट करते हैं, तो radian R A D, red means क्या बोलते हैं, आर ए डी मीन्स इसको सिंबल है, रेडियन को शॉर्ट फॉर्म में आर ए डी लिखते हैं और स्टेरेडियन को एस आर लिखते हैं। एक्चुअली होती क्या है, अब देखो एंगल, ये जो मेजरमेंट है इसे बोल देते हैं एंगल, और ये इसको किसमें मेजर करेंगे, रेडियन में। सॉलिड एंगल क्या होती है, अब बर्थडे कैप मैं बार बार याद दिला दूँ, आइसक्रीम केन देखे होंगे ना, आइसक्रीम केन, वहाँ पे यहाँ पे इस तरह से शेप, ये मतलब ये जो एंगल बन रहा है इस एंगल को बोलते हैं सॉलिड एंगल। क्या बोलते हैं, सॉलिड एंगल। इसको किससे मेजर करते हैं, ऐसे स्टेरेडियन में मेजर करते हैं। तो हमारा जो फंडामेंटल यूनिट्स हैं एंड एस, एस आपका सप्लीमेंट्री यूनिट्स है, ये कवर हो रखी है। हम जानेंगे आपका क्या कहते हैं सिस्टम ऑफ यूनिट्स को। सिस्टम ऑफ यूनिट्स क्या होती है, हम क्या करते हैं, ये एक सेट है, ये क्या है, complete set of having units, both the same units and derived units is known as the system of unit. ये कंप्लीटली सेट है, सेट मतलब ग्रुप है। किसका किसका? तो फंडामेंटल और ड्राफ्ट दोनों यूनिट्स का। इसमें हम क्या कहते हैं अलग अलग तरह से मेजर करते हैं। क्या अलग अलग तरह से मेजर करते हैं सर? वो चीज़ देख लो। पहले हम देखेंगे एम के एस यूनिट को, फिर उसके बाद देखेंगे sorry S M K S system, उसके बाद देखेंगे सी जी एस सिस्टम, उसके बाद देखेंगे एफ पी एस सिस्टम, उसके बाद देखेंगे एस एस आई सिस्टम। अब देखो एम के एस सिस्टम ये एक सिस्टम ऑफ यूनिट है। इसमें हम क्या करते हैं अलग अलग चीज़ को अलग अलग तरीके से मेजर करते हैं। कैसे सर? इसमें जो है लेंथ को मीटर में मेजर करते हैं, मास को किलोग्राम में एंड टाइम को सेकेंड में मेजर करते हैं। क्लियर? सीजीएस सिस्टम में क्या होता है कि मास को सेंटीमीटर में, सॉरी लेंथ को सेंटीमीटर में, मास को ग्राम में और टाइम को सेकंड में मेजर करते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको ये चीज़, यहाँ से ये चीज़ समझ सकते हो कि ये तीन ही तीन क्यों है सर, लेंथ, मास और टाइम ही क्यों है? देखो हमने अभी भी जस्ट ऊपर पढ़ा है कि फंडामेंटल यूनिट से ही सभी ड्राइव्ड यूनिट बनते हैं, है ना। मतलब एक्चुअली अगर देखेंगे तो सात ही यूनिट है और उसी सात यूनिट का अलग अलग यूनिट्स बनाई गई है। फॉर एग्जाम्पल हम जानते हैं कि कितने कलर्स हैं, सेवन कलर्स हैं, और उसी सातों कलर का हम उपयोग करके बहुत सारे कलर बनाते हैं। उसी तरह से सात फंडामेंटल यूनिट का यूज करके हम बहुत सारे ड्राइव यूनिट्स बना रखे हैं। लेकिन यहाँ पर तो सात यूनिट्स है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि हम ऊपर पढ़ रखे हैं कि पहले के टाइम में तीन ही यूनिट को फंडामेंटल यूनिट मेजर की मानी जाती थी। जब यहाँ पे पढ़े थे, कहाँ पे फंडामेंटल यूनिट से पढ़े थे कि जो क्या क्या था, मीटर, किलोग्राम और सेकंड, यही तीनों क्या माना जाती थी, फंडामेंटल क्वांटिटी बनाई मानी गई थी। लेकिन बाद में इस चारों को ऐड की गई और जब ये चारों को ऐड की गई तब तक ये सिस्टम क्या होगी, खत्म होगी। एक नई सिस्टम आई थी, SI system means international system, जो कि हम फर्दर पढ़ेंगे। तो इसीलिए तीनों को होगी और इस तीनों में हम अलग अलग चीज़ों से मेजर करते हैं। सीजीएस में हम लोग मीटर लेंथ को मीटर में, टाइम मतलब मास को ग्राम में और टाइम को सेकंड में मेजर करते हैं। एम के और सीजीएस सिस्टम को मैट्रिक एंड डेसिमल या फिर डेसिमल सिस्टम कहते हैं। मैट्रिक या फिर डेसिमल सिस्टम इसे बोलते हैं। क्लियर? ये जो सीजीएस यूनिट है इसे गॉसियन सिस्टम कहते हैं। ये गॉस नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्हों के बेसिस, उन्हीं के बेसिस पे इसका नाम पड़ा था गॉसियन सिस्टम। व्हाट एवर नाम याद रख लेना, इसे गॉसियन सिस्टम कहते हैं। नौ आता है F S system. F S system क्या है सर? इसमें हम लोग लेंथ को फुट में, मास को पाउंड में और टाइम को सेकंड में। आप लोग केक खरीदने जाते हो तो वहाँ पे पूछते हो कितना काउंट का पाउंड का, कितना किलो का है, नहीं, हम पूछते बोलते हैं कितना पाउंड का है। तो pound means what? It is the measure units of measurement of mass in the F P S system. लेकिन एक्चुअली अभी एग्जैक्टली अभी हम लोग यूज करते हैं, लेकिन जब इंटरनेशनली कोई भी ट्रेड होती है तो वहाँ पे हम इसी चीज़ का यूज करते हैं। कौन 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 चीज़ का? एस आई सिस्टम का। ये लोग हम लोग ये जो तीनों हैं इस चीज़ को मेजर एक्चुअली इंटरनेशनली नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि एक्चुअली हुआ क्या था कि एक बार 1960 में, क्या पे, कब 1960 में जितने भी बहुत सारे बड़े बड़े दो देश थे वो सब मिल के एक मीटिंग बनाई और मीटिंग में ये सब चीज़ें डिसाइड की गई कि भाई देखो अभी मान लो फॉर एग्जांपल कि हम जो है लेंथ को मा, मास को किलोग्राम मेजर कर रहे हैं और आप जो है ग्राम में मेजर कर रहे हो, हमें ना ही आपके ग्राम के बारे में पता है ना ही आपको हमारे किलोग्राम के बारे में पता है, तो हम और आपके बीच में कैसे ट्रेडिंग होगी, तो हो नहीं सकती है, हमारे और आपके बीच व्यापार कैसे होगी। इसके लिए हम दोनों के बीच एक कॉमन कॉमन एक Unit होनी चाहिए, भाई तुम भी, तुमको भी, तुम भी ये चीज़ को जानो और हम भी ये चीज़ को जानेंगे और दोनों इस चीज़ में मेजर करेंगे। फॉर एग्जाम्पल आप मान लो बंगाली जानते हो, हम हिंदी जानते हैं, कैसे बात करेंगे, तो एक कॉमन इंग्लिश लैंग्वेज मान लेते हैं इंग्लिश, इंग्लिश हम दोनों को सीखना है, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं आप भी इंग्लिश में बात कर सकते हो और हम भी इंग्लिश में बात कर सकते हैं, तो इंग्लिश से कॉमन होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। अब तो कुछ भी कॉमन हो सकता है, इसके कॉमन लेने के लिए हम दोनों के बीच में मिलेंगे, बोलेंगे भाई एक कोई लैंग्वेज बनाओ जिसमें कि हम दोनों बात कर सकते हैं। तो इसी तरह से 1960 में बहुत सारे देशों ने मिल के एक सिस्टम बनाया कि देखो हम लोग जो ट्रेडिंग करेंगे आपस में इसी को मान के करेंगे और हम लोग आपस में जो भी करना है करो, लेकिन हम लोग जब इंटरनेशनली जब ट्रेडिंग करेंगे तब इसी चीज़ में मेजर करेंगे। तो इसके भी उसी में हम लोग क्या किए थे, चार ठो और ऐड किए थे, नहीं तो पहले यही तीन चलता था, है ना। तो ये जो चार ठो चलता था उसे ही क्या बोलते हैं हम लोग, चार ठो ऐड करके जो सात ठो बनाई थी इसीलिए उसे एसआई सिस्टम बोलते हैं, इंटरनेशनल सिस्टम बोलते हैं, है ना। ये जो एफपीएस सिस्टम है इसी सिस्टम को ब्रिटिश सिस्टम भी कहते हैं। ये सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं कि ब्रिटिश सिस्टम किसे बोलेंगे, एफपीएस सिस्टम को, गैसन सिस्टम, गॉसन सिस्टम किसे बोलेंगे, सीजीएस सिस्टम को। SI was adopted and accepted in the International Conference of Weights and Measure held by, at Geneva in 1960 on the basis of comprehen-, comprehensive conse-, conse-, cons-, sorry, consensus. SI system is extended and modified from the MKS system. MK system में ये चार और चीज़ मिला करके क्या की कर दी गई, ऐसे सिस्टम बनाई दी गई और इसी में हम सभी क्या करेंगे, मेजर करेंगे इंटरनेशनली। ये लोगों के बीच में डिस्कस होके एक्सेप्ट हुई थी। ये कब हुई थी, 1960 में। कहाँ पर हुई थी, जेनेवा। क्लियर। अब क्या है, हमने देख रखा है कि फंडामेंटल यूनिट्स क्या होते हैं अब और क्या होते हैं सप्लीमेंट्री यूनिट्स क्या होते हैं। नौ हम लोग देखेंगे ड्राइव यूनिट्स को। अब देखो ड्राइव यूनिट्स तो जितने भी चीज़ें हैं उन सबका हो सकता है। तो <clears throat> sorry, हम लोग बहुत सारे ड्राइव यूनिट्स यहाँ पे देखेंगे। किस किस चीज़ को पहले देखेंगे, area of rectangle. Area of rectangle का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ ऑफ ब्रेड्थ।
एल का भी यूनिट्स एम और ब्रिथ का भी क्या होता है? मीटर, क्योंकि एक देखिए एरिया है, ये भी एल है, ये की ये भी क्या है? एम है। इसका लेंथ ये भी सॉरी बी, इसका भी इसको भी मेजर किसमें करेंगे? मीटर में मेजर करेंगे। इसका भी मेजर करेंगे किसमें करेंगे? मीटर में। अब देखो आप इसको सेंटीमीटर में मेजर करेंगे, जब भी आप क्वेश्चन बनाते होंगे मैथ्स का तो सेंटीमीटर देखते होंगे, अरे कर सकते हैं, कोई गलती नहीं है। लेकिन जब एस आई की बात करेंगे तो हम इसको मीटर मेजर मीटर मेजर करनी पड़ेगी। That's my point. जब लेंथ इंटू ब्रीथ करते हैं तो मीटर इंटू मीटर होता है, इसका क्या हो जाएगा? मीटर स्क्वायर। क्लियर? तो इसका यूनिट क्या होता है? Metre square. Area of square भी क्या है? Metre square. Area of rectangle भी क्या होता है? Metre square. इन चीज़ से आप यह जान सकते हो कि अगर कहीं पे भी एरिया हो तो उसका ऐसा यूनिट क्या होती है? मीटर स्क्वायर होती है। डेंसिटी क्या होता है? Kilogram per metre cube. Acceleration क्या होता है? Metre per second square. Pressure का क्या होता है? Newton metre, newton per metre square, या फिर इसे ही पास्कल भी बोलते हैं, पास्कल भी लिख सकते हो। ये जो आप पास्कल देखते हो एक्चुअली होती क्या है कि साइंटिस्ट के नाम पे हम लोग उसके रिस्पेक्ट के लिए हम लोग क्या करते हैं, Unit बना देते हैं। जैसे न्यूटन हो गया, पास्कल हो गया, एक्सेट्रा, बहुत सारे हैं। नेक्स्ट वर्क या फिर एनर्जी का क्या होता है? न्यूटन पर मीटर या फिर जूल होता है। ये दोस्तों ये फॉर्मूलाज हैं, ये फॉर्मूलाज आपको याद अगर हैं तो समझ जाओ आपका बहुत बहुत भलाई होने वाली, बहुत इंपॉर्टेंट है ये फॉर्मूला। आप ये फॉर्मूला पे ध्यान देते जाते हैं जाइएगा। हम एक एक चीज़ अगर देखते जाएंगे तो फिर बहुत लेंदी हो जाएगी और बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल इम्पल्स है, इम्पल्स का मतलब होता है फोर्स इंटू टाइम फॉर्मूला होता है। तो हम ये चीज़ अगर पढ़ने लग जाएंगे एक एक तो बहुत बड़ी दिक्कतें हो जाएगी। तो आप यहाँ से ये फॉर्मूला आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, पढ़ सकते हो, याद कर सकते हो। और याद कर सकते नहीं, करना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। पावर का क्या होता है? जूल पर सेकेंड या फिर वाट। वॉल्यूम का क्यूबॉइड आपका मीटर क्यूब होती है। वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है? मीटर पर सेकेंड होती है। फोर्स का किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर या फिर न्यूटन होती है। <clears throat> देखो जैसे मास इंटू एक्सेलरेशन है तो मास मतलब क्या होता है? केजी। एक्सेलरेशन का हमने ऊपर पढ़ रखा है, क्या होता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो अब देखो खेलेंगे तो क्या हो जाएगा? Kilogram metre per second square. Easy होता है। अगर ये फॉर्मूला पता है ना, आप बना सकते हो। कैसे? तो हमने अभी देखा देख रखा। अगर आपको एक्सेलरेशन का नहीं पता तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है वेलोसिटी बाय टाइम। वेलोसिटी का क्या होता है? मीटर, मीटर बाय टाइम। अब देखो metre by time by time क्या होता है? टाइम स्क्वायर मीटर। तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? मीटर का पावर टी माइनस टू। तो आप ये बना लोगे। अब देखो ये फॉर्मूला कहाँ से आई, ये हमने आप ये फॉर्मूला ये कहाँ से सीखा? तो जब मोशन वगैरह सब पढ़ेंगे तो आपको ये फॉर्मूला सब आते जाएगी और आपको याद होती जाएगी। तो अगर आप अभी से ही याद करोगे तो फिर आपको फर्दर प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट आता है लीनियर मोमेंटम। इसका होता है mass into velocity, kilogram metre per second square. Magnetic field force by electric current into displacement होता है, इसीलिए न्यूटन पर एम्पियर मीटर होता है, या फिर इसे टेस्ला भी बोल सकते हो, या फिर वेबर पर मीटर स्क्वायर। ये तीनों इसके क्या होते हैं? यूनिट्स होते हैं। फ्रीक्वेंसी का सेकंड इनवर्स या फिर हर्ट्ज, एच जेड इसे शॉर्ट में बोलते हैं, एच जेड ये भी होती है। अब देखो कुछ प्रैक्टिकल यूनिट्स हैं। प्रैक्टिकल यूनिट्स बोले तो जो कि हम लोग डेली लाइफ में यूज करते हैं। जैसे कि एंगस्ट्रम है, अगर एक एंगस्ट्रम लिखा है इसका मतलब दस का पावर माइनस दस मीटर। करते क्या है, दस का पावर माइनस दस मीटर को जनरली हम शॉर्ट में लिखने के लिए एंगस्ट्रम, एंगस्ट्रम कैसे लिखे जाते हैं, एक के ऊपर बिंदा दे दो एंगस्ट्रम। नैनोमीटर टेन का power minus nine metre, micrometer ten का पावर माइनस सिक्स मीटर को हम लोग माइक्रोमीटर बोलते हैं। मिलीमीटर टेन का पावर माइनस थ्री मीटर को मिलीमीटर बोलते हैं। सेंटीमीटर को हम लोग दस का पावर माइनस टू मीटर को सेंटीमीटर बोलते हैं। किलोमीटर को टेन का पावर थ्री मीटर को। अब देखो अगर टेन का पावर थ्री लिख दिए इसका मतलब प्लस थ्री होती है, है ना, तो इस वो हो जाएगी किलोमीटर। टेट्रामी टेरामीटर क्या होता है, टेन का power twelve. Light year means क्या होता है, एक लाइट ईयर, ये भी क्या है, लेंथ का मेजरमेंट होती है। लेंथ का क्या इसका मतलब क्या हुआ सर कि लाइट जो है एक साल में जितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी उसे क्या बोलते हैं लोग, लाइट ईयर। लाइट का स्पीड कितना होता है सर, तो हमने यहाँ पे एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो इतना होता है, ये आ, ये एग्जैक्टली कितना होता है, दिस लाइट इतना की स्पीड से जाती है एक सेकेंड में, है ना। तो हम इसको इतना शॉर्ट में, मुझे एग्जैक्टली वो याद नहीं है, शॉर्ट में हम इसको थ्री इंटू टेन का पावर एट मीटर पर सेकेंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, थ्री इंटू टेन का power eight metre per second. Clear. तो ये एक सेकेंड में जाती है, तो एक साल में जितना जाएगी उसे क्या बोल देंगे, एक लाइट ईयर। कैलकुलेट करोगे तो आपको nine point four six into ten का पावर फिफ्टीन मीटर आएगी, या फिर एवरेज में इसको टेन का पावर सिक्सटीन मीटर ले लेते हैं। एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होती है, तो अर्थ और सन के बीच के डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोलते हैं। कितना है, one point five into ten का पावर इलेवन मीटर। एक पार्सेक बराबर क्या होता है, three point two six into light year, है ना, three two point two six of times of light year को ही क्या बोलते हैं, एक पार्सेक बोलते हैं। इसको अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको आ जाएगा three point zero eight three into ten का पावर सिक्सटीन मीटर। आप इसको आप खुद से कैलकुलेट भी कर सकते हो, इतना अमाउंट ले लो, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको एक पार्सेक निकल जाएगी। एक मील बराबर कितना होता है, वन पॉइंट सिक्स मीटर। एक फर्मी मीटर बराबर होता है टेन का power minus fifty metre, minus fifty metre. अब तो सिमिलरली यहाँ पे भी आपको मास में भी देखने को मिलेंगे। कैसे, देखो हमें पढ़ रखे माइक्रो मीन्स क्या होता है, टेन का पावर माइनस सिक्स। तो यहाँ पे मीटर था तो माइक्रोमीटर बोलते थे, यहाँ पे क्या बोलेंगे, माइक्रो मास में है तो किलोग्राम बोलेंगे। तो एक माइक्रो बराबर कितना, टेन का power minus six, sorry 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 sorry, ये मीटर में था, ये किलोग्राम में होगा तो ऑब्वियसली टेन का पावर माइनस थ्री ऐड हो जाएगा, टेन का पावर माइनस नाइन किलोग्राम हो जाएगी। अगर आप ग्राम की बात करेंगे तब टेन का पावर माइनस सिक्स ग्राम होगी, है कि नहीं है, टेन का पावर माइनस सिक्स ग्राम को हम बात करेंगे तब होगी। एक मिलीग्राम बराबर कितना होता है, टेन का पावर माइनस सिक्स ग्राम, एक ग्राम और टेन का पावर माइनस थ्री ग्राम, यही डिफरेंस है। हम यहाँ पे एक मीटर में मेजर कर रहे थे, यहाँ पे किलोग्राम मेजर कर रहे हैं, दैट्स वाई टेन का पावर माइनस थ्री। एक क्विंटल बराबर हंड्रेड के जी का एक क्विंटल होता है, मीन्स टेन का पावर टू। एक मैट्रिक टन बराबर कितना हो जाती है? टेन का पावर थ्री के जी को हम एक मैट्रिक टन टन बोलते हैं। एक एटॉमिक मास की बात करेंगे तो one point six six into ten का power minus twenty seven K G होती है। एक पाउंड की बात करेंगे तो zero point four five three seven K G होती है, आधा किलो से भी कम। एक चंद्रशेखर लिमिट बराबर क्या होता है? आपका 1.4 टाइम्स ऑफ़ मास ऑफ़ सन। इसको अगर कैलकुलेट करोगे तो 2.8 point एट इंटू का पावर थर्टी के जी होती है। एक स्लज बराबर क्या होता है? One fourteen point five nine K G, एक स्लग के बराबर होती है। नेक्स्ट टाइम की बात करेंगे तो एक पिको सेकंड बराबर होता है टेन का पावर ट्वेल्व सेकंड, एक नैनो सेकंड बराबर होता है टेन का पावर माइनस नाइन सेकंड, एक माइक्रो सेकंड बराबर होता है टेन का पावर माइनस सिक्स के सेकंड, एक मिली सेकंड होता है टेन का पावर माइनस थ्री सेकंड, एक मिनट में साठ सेकंड, एक आवर में three thirty six hundred second, एक डे में eighty six thousand four hundred second, एक वीक में सेवन डेज, एक लूनर मंथ में एटीन एटीन डेज, वैसे seven twenty seven point three होता है आई थिंक. एक सोलर मंथ में थर्टी वन या थर्टी वन डेज या फिर ट्वेंटी और ट्वेंटी नाइन डेज, ये सब लीप ईयर होता है तब का होता है। एक ईयर में three sixty four five whole one by five four days होती है। एक मून मून एक मून मंथ जो होता है वो twenty seven point three solar day के बराबर होता है। एक सोलर डे बराबर eighty six thousand four hundred, तो एक सोलर बराबर ट्वेंटी फोर आवर होता है, तो ट्वेंटी फोर आवर को हम एक से इसमें हम कन्वर्ट कर सकते हैं। एक लीप ईयर में two hundred three hundred sixty six days होते हैं, ट्वेंटी डेज होता है फरवरी में। एक सेक बराबर होता है टेन का पावर माइनस एक सेकेंड। तो ये सब यूनिट्स होते हैं, हम लोग को एग्जैक्टली याद होने चाहिए। कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स कैसे हम कन्वर्ज करेंगे, तो इन सब का हम शॉर्ट ट्रिक बताते हैं। शॉर्ट ट्रिक बोले तो होता क्या है, कंसेप्ट समझ आते हैं। जैसे कि मान लो आपको एक के जी को, सॉरी आपको तो ये पता है एक हज़ार ग्राम पर होता है एक ग्राम, तो आपसे पूछ दिया एक हंड्रेड, सॉरी सॉरी मिस्टेक होगी, आपको पता है एक हज़ार ग्राम बराबर क्या होता है एक के जी। हमने पूछ दिया कि एक ग्राम में कितना के जी, तो सिंपल सी बात है, इसके साथ में जो भी गुना है ना इसको इधर लाके भागा में ला दो, कितना हो जाएगा वन बाय थाउजेंड के जी। सिंपल सी बात है। अब इस देखो बता दिए, पूछा है वन मिलीग्राम बराबर कितना के जी। अब देखो एक मिलीग्राम को बराबर fifteen point four three grams बराबर बराबर माइनस थ्री के जी। क्लियर, हमको पता है एक मिलीग्राम बराबर इतना होता है। नेक्स्ट वन थाउजेंड, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा मिलीग्राम को का थ्री ग्राम कर देंगे तो क्या हो जाएगा एक किलोग्राम। और इसको क्या कर देंगे, इसको करेंगे पाउंड में बदलेंगे तो वन पॉइंट फोर फाइव कुछ something, sorry zero point four five three ये एक किलोग्राम होता है एक पाउंड में। ये जब एक किलोग्राम में इतना से डिवाइड करोगे तो आपको two point two zero five pound आ जाएंगे। और फिर वन के जी राउंड क्या हो जाता है, वन टन हो जाती है।
वन थाउज़ेंड के जी तो ये these are the conversion हम कैसे कन्वर्ज करेंगे तो ये सब चीज़ तो हमने ऑलरेडी ऊपर देख रखी है। अगर हमको ये पता है तो हम उस चीज़ को याद कर सकते हैं। हाँ यहाँ पे एक हाँ चीज़ें इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ को यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर बराबर होता है एक इंच, है ना? ये याद रखना है। टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर बराबर क्या होता है? एक इंच। क्लियर? तो उससे आप फीट बड़ा सा, अब देखो टू पॉइंट फोर मीटर बराबर एक इंच होती है, हमको पता है। अब पूछ दिया वन फीट में कितना इंच, एक फुट में कितना इंच। अब देखो हम लोग एक फुट में कितना सेंटीमीटर, तो हमको पता है एक फुट में कितना होता है, ट्वेल्व ट्वेल्व इंच होती है। अब एक इंच बराबर हमको पता है टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर होता है, तो हम इसको क्या लिख देंगे, twelve into one point four, twelve four जब फोर्टी एट, फोर ट्वेल्व वन जब one four sixty, sixteen point eight centimetre होगा। ईजी, इसमें कोई दिक्कतें हैं ही नहीं। तो सिंपल सी बात है, हमको अगर मान लो कि कन्वर्ज करने देगा तो हम इस तरह से क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे एक प्रीफिक्स दी है, ये क्या होती है, अब देखो बड़े से बड़े नंबर को एक्सप्रेस करने के लिए हम छोटा सा प्रीफिक्स ऐड कर देते हैं, ताकि क्या होता है हमें कम्प्लीटली शॉर्ट बना दें। जैसे कि स्टार्ट करना योटा से। योटा क्या होती है, टेन का पावर ट्वेंटी फोर मीटर्स। याद कर लेना एग्जैक्टली, मुझे याद है पूरा पूरा yotta zetta eta peta sorry exa peta tera giga mega kilo hecto hecto ये हेक्टो किलो मेगा, सॉरी हमको उल्टा याद है यहाँ से, yocto zepto atto femto pico nano micro milli centi deci deca hecto kilo mega giga tera peta hexa, ये पूरा हमको क्या है याद है। तो आप भी इस तरह से याद कर सकते हो, ये आपको आगे बहुत हेल्पफुल होने वाली है। सिंपल सी बात है, आपको इधर से इजीली याद हो। वह क्या था, हमको उल्टा होने का याद का कारण क्या है, जब मैं नाइन्थ में था तब मैं याद किया था, तो मेरे बुक में इधर से इधर दिया हुआ था, दैट्स मुझे याद है उल्टा। जेटा, इसका सिंबल याद करना है जेड से। अगर मान लो आपको दे दिया गया एक जेड, इसका मतलब आपका क्या, इसका मतलब क्या हुआ, टेन का पावर एटीन। तो शॉर्ट बनाने के लिए हम ऐसे आपका प्रीफिक्स ऐड की जाती है। सिंपल से अगर आपको ये याद हो जाए तो ये इजीली याद हो जाएगा, टेन का पावर थ्री घटाते जाओ, सब में देखो टेन का पावर थ्री घटा हुआ है, क्लियर। तो zetta exa peta tera giga mega kilo, यहाँ तक ये हम टेन का पावर थ्री घटाएंगे, उसके बाद एक एक घटाएंगे, hecto deca deci centi, sorry hecto deca deca तक घटाएंगे। फिर उसके बाद क्या है, माइनस में एक एक बढ़ाएंगे डेसी सेंटी तक। फिर उसके बाद क्या करेंगे, मिली तक हमको थ्री आ ही जाएगा, एंड then हम फिर थ्री थ्री क्या करते हैं, घटाते जाएंगे, micro nano pico femto atto zepto yotta. तो हम क्या करें, थ्री से घटाते घटाते ट्वेंटी फोर तक आ रहे हैं। बीच में यहाँ पे ग्लिच, अब देखो यहाँ पे टू का गैप है मतलब टू घट रहा है। क्यों घट रहा है? इसके पीछे का रीज़न ये होता है कि यहाँ पे अगर हम पढ़ेंगे ना तो यहाँ पे एग्जैक्टली होता है डेसी डे, डेका डेसी डेसी यहाँ पे मीटर आता है। क्या आता है? मीटर, जो कि टेन का पावर ज़ीरो होता है। अब अगर टेन का पावर ज़ीरो अगर दे दें यहाँ पे तो आपको क्या हो जाएगा? एक एक घटते आ जा रहा है। फिर इसीलिए हम इसको ट्रिक बनाने के लिए क्या करते थे, यहाँ से यहाँ तक घटाते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा वो नहीं दे रखा हूँ, दैट ये प्रॉब्लम हो रही है, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक हमको क्या करना है, एक एक घटाते जाना एंड then फिर से तीन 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 घटाना है और इस तरह से आपको याद हो जाएंगे। तो याद कर लो कि ट्रिक है और कोई चीज़ें नहीं है। अब देखो हमने ये चीज़ें ऑलरेडी देख रखा है। <clears throat> Daily Unit में जैसे एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, एक दिन में, एक ईयर में, एक डिग्री में कितने रेडियन होते हैं, तो पाई बाय वन एटी। एक लीटर में कितना मीटर क्यूब है, टेन का पावर में थ्री मीटर क्यूब। एक टन में टेन का पावर थ्री के जी, एक कैरेट में टू हंड्रेड मिलीग्राम, एक बार में one zero point one M P A या फिर टेन का power five P A, P A means pascal. एक क्यूरी means three point seven into ten का पावर एट पर सेकेंड। ये जो है एग्जैक्टली मैं एन सी आर टी से लिया हूँ, है ना, eleventh N C R T class seven eleventh S T N C R T में लिया हूँ। स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक बराबर ten ten thousand sorry one lakh thirteen thousand one thousand three hundred twenty five pascal या फिर one point zero one three pascal, but हम इसको जनरली एक लाख पास्कल बोल देते हैं। ये सभी Unit क्वांटिटी, ये सब आप देख लो। प्रैक्टिकल Unit हमने ऑलरेडी देख रखा है कि एक फर्मी मीटर टेन का पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, आप यहाँ पे देख सकते हो टेन का पावर माइनस फिफ्टीन की तरह गया नीचे, इसको तो क्या बोलते हैं, फर फेमटो, इसको फर्मी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फर्मी। जिस तरह से माइक एक माइक्रो होगा यहाँ पे, देखो माइक्रो कहाँ है, इसे माइक्रोन भी कहा जाता है, सॉरी इसे क्या कहा जाता है, माइक्रोन कहा जाता है। <clears throat> जैसे कुछ कुछ नाम होते हैं तो अलग अलग होती है, बट आप जब बार बार पढ़ोगे तो आप इजीली याद हो जाएगा। एक्सरे Unit आपका टेन का पावर माइनस थर्टीन मीटर के बराबर होता है, एक एंगस्ट्रॉम टेन का पावर माइनस टेन मीटर के बराबर होता है, एक माइक्रोन टेन का पावर माइनस सिक्स Unit हमने ऑलरेडी बता रखा है। एक एस्ट्रोनॉमिकल Unit हमने देख रखा है कि अर्थ और सन के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसे बोलते हैं एक एस्ट्रोनॉमिकल Unit, तो हो जाएगी one point five four nine ten का पावर इलेवन मीटर, अप्रॉक्सीमेटली में वन पॉइंट फाइव न्यूटन का पावर इलेवन मीटर बोल देते हैं। एक लीटर बराबर nine point four six newton का पावर माइनस फिफ्टीन, ये सब ऑलरेडी देख रखे हैं, यहाँ पे ये चीज़ें पूरा लिखा हुआ है, है ना। माइट भी रिपीट हो गई है, कोई बात नहीं, आप यहाँ से चीज़ें वही चीज़ याद करने की। एक सोलर डे क्या होता है कि <clears throat> अर्थ के द्वारा सन के सन के चारों तरफ कितने दिन में, देर में चक्कर काटी जाती है। अर्थ के द्वारा सन के चारों तरफ जितने देर में चक्कर काटी जाती है उसे ही बोलते हैं सोलर डे, है ना। तो इसको अर्थ को सन के तरफ चक्कर काटने में कितना दिन लग जाती है, three sixty point five two five, six, three sixty five point two five days लग जाती है। ये एवरेज है, लेकिन हम ईयर में क्या कर दिए, पॉइंट फाइव को हटा देते हैं। यही पॉइंट फाइव जब चार साल मिलता है तो एक दिन बना देता है और वही हम चार साल बाद तीन सौ छियासठ डेज का कंप्लीट कर लेते हैं। That's it, हमने पढ़ रखा है। नेक्स्ट जो होता है हम पढ़ेंगे अब डायमेंशन को। Unit हमारा यहाँ तक क्या हो जाती है, आपका कंप्लीट हो जाती है। Unit में अब हमारे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं बची होगी। अब आ जाता है डायमेंशन, जो कि हम लोग फर्दर नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तो I hope unit में आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। Unit कन्वर्जन हमने देख लिया है कि नहीं है। अब देखो कभी-कभी हमने थोड़ा सा यहाँ पे एक्स्ट्रा पढ़ लेते हैं। कभी-कभी मान लो आपको एरिया जो है सेंटीमीटर स्क्वायर में दिया हुआ है, हमको इसको बोल रहा है मीटर स्क्वायर में कवर करने के लिए। जी जब भी इस टाइप का दे दे तो सिंपल सा देखो हमको क्या बोला है, सेंटीमीटर से मीटर बदलने के लिए हमको पता है हंड्रेड सेंटीमीटर बराबर क्या होता है, एक मीटर होता है। तो हम क्या कर लेंगे, एक सेंटीमीटर बराबर निकाल लेंगे। तो हमें भी पता है एक सेंटीमीटर बोल रहा है, तो इस साथ जो भी है इसको हम क्या कर देंगे, इधर ला देंगे, क्या हो जाएगा, वन बाय हंड्रेड मीटर हो जाएगा। अब देखो सेंटीमीटर का स्क्वायर था तो यहाँ पे क्या करेंगे, वन बाय हंड्रेड मीटर आ जाएगा, का पावर टू कर देंगे, क्योंकि इधर मीटर था ना, एक मीटर था, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक मीटर बाय वन हंड्रेड क्या हो जाएगा, वन बाय वन हंड्रेड पे को स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, चार जीरो बाय मीटर स्क्वायर ये होगी। अब हम इसको ऊपर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, टेन का power minus four metre square. तो जब भी इस तरह से Unit कन्वर्जन तो कोई समस्या नहीं लेनी है, ईजी वे में हमारा क्या कर देना, इस तरह से कन्वर्ट कर देना। I hope आपको और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट कर दियो, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। अगर कोई अच्छा क्वेश्चन होगा तो हम नेक्स्ट वीडियो में क्या कर देंगे, उसको ऐड कर लेंगे एंड then आपको आगे समझ में आ जाएगी। I hope आपको समझ में आ गई होगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. I hope आप लोग स्वस्थ होंगे और स्वस्थ रहेंगे।